चलिए स्टूडेंट्स, हम लोग क्वेश्चन नंबर वन को सॉल्व करते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर वन क्या कह रहा, क्वेश्चन नंबर वन कह रहा सिद्ध कीजिए कि अंडर रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या है। हमें बताना है कि यहाँ पर जो अंडर रूट फाइव है, अंडर रूट फाइव क्या है, एक अपरिमेय संख्या है। तो चलिए हम लोग इसको सबसे पहले सॉल्व करते हैं। आप लोगों को अगर अपरिमेय संख्या क्या होती है इसका डेफिनेशन क्लियर नहीं है, अपरिमेय संख्या क्या होती है, परिमेय संख्या क्या होती है, अगर आप लोग इसके बारे में डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को इसका लिंक मिल जाएगा। यहाँ पर मैं आपको बता दे रहा हूँ परिमेय संख्या क्या होती है। समझिए, जैसे अगर कोई भी संख्या है और उस संख्या को हम लोग p बाई क्यू के रूप में राइट कर ले रहे हैं, तो ऐसी संख्याएं क्या होंगी, परिमेय संख्याएं होंगी। क्या होगी, परिमेय संख्या होगी। और इसके लिए हमारी कंडीशन क्या होती है, कंडीशन यही होती है q should not be equal to zero, यानी कि जो q है, q की वैल्यू जीरो नहीं होनी चाहिए। अब आप लोगों के दिमाग में यह क्वेश्चन आ रहा होगा कि अगर q zero हो जाएगा तो क्या हो जाएगा। तो आप लोग देखिए, समझिए यहाँ पे हमारे पास p है और q का वैल्यू हमने जीरो कर दिया। तो जीरो करने का मतलब क्या है कि इस जीरो से हम p में भाग दे रहे हैं, इस जीरो से हम p में भाग दे रहे हैं। जरा आप जीरो से p में भाग दे करके देखिए होगा क्या। कुछ इस तरीके से हम लोग इसको राइट कर सकते हैं। और जीरो से p का जीरो से हम इसको अगर कैंसिल करना चाहेंगे, आप सोचिए क्या हो सकता है। जीरो को किसी भी संख्या से मल्टीप्लाई करेंगे जीरो आएगा, तो यहाँ पे क्या कुछ आने की संभावना है नहीं। तो कितने टाइम्स हमारा जाएगा, इन्फिनाइट, यानी कि ये जो टर्म है हमारा क्या हो जाएगा, अपरिभाषित हो जाएगा। तो इसलिए जो हमारा q है, q की वैल्यू जीरो नहीं हो सकती। चलिए अब हमें प्रूव करना है कि अंडर रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या है। इसको हम लोग कैसे प्रूव करेंगे, देखिए यहाँ पे मान लीजिए कि ये जो अंडर रूट फाइव है, हम लोग इसके विपरीत मानेंगे, हम लोग मान लेंगे कि ये जो अंडर रूट फाइव है, अंडर रूट फाइव क्या है, एक परिमेय संख्या है। तो हम लोग इसके विपरीत मान लेते हैं। मानिए, माना कि अंडर रूट फाइव, माना अंडर रूट फाइव एक परिमेय संख्या है, और जो परिमेय संख्या होती है उसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं, पी अपान क्यू के रूप में। तो यहाँ पे हमारा under root five is equal to क्या हो जाएगा, पी अपान क्यू, और हमारी शर्त क्या है, q should not be equal to zero. ऐसा अब आप लोग समझिए, जैसे अगर हमारे पास कोई नंबर इस तरीके से है, अगर हमारे पास कोई नंबर इस तरीके से तो हम लोग इसको कैसे लिख सकते हैं, इसको हम लोग पी अपॉन क्यू के रूप में लिख सकते हैं। लेकिन अगर हमने इसको सिंप्लीफाई कर दिया, देखिए इसका जो उभयनिष्ठ गुणनखंड है इसको हम कैंसिल कर दे रहे हैं। जैसे हमने किया दो एक के दो, यस चार एक के चार और चार दूनी आठ, तो यहाँ पर हमारे पास P upon Q equal to क्या हो गया, वन अपॉन टू। और इसमें है क्या, इसमें ये जो क्यू है जीरो के इक्वल नहीं है। और दूसरी बात, इसको आप मान लीजिए ए और इसको मान लीजिए बी, तो ए और बी में आप लोग क्या देख रहे हैं, ए और बी में आप लोग क्या देख रहे हैं, इनका जो एच सी एफ है यानी कि ए और बी कैसे नंबर्स हैं, सह अभाज्य संख्याएं हैं, सह अभाज्य संख्याएं हैं, यानी कि ए और बी के बीच में एक के सिवा और कोई भी उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं है। तो ऐसी संख्याएं, इसको आप लोग समझिए, ऐसी संख्याएं जिनका जो एच सी एफ होता है, जिनका जो एच सी एफ होता है वो सिर्फ और सिर्फ वन हो, तो ऐसी संख्याओं को सह अभाज्य संख्याएं कहते हैं। तो इतना बात आप लोग समझ गए होंगे। अब समझिए ये हमारा इसमें कोई भी गुणनखंड कॉमन रहा होगा और इसको हमने सिंप्लीफाई कर दिया। सिंप्लीफाई करने के बाद हमारा क्या बच रहा है, ए अपॉन बी, इसको हम लोग ए अपॉन बी के रूप में लिख दे रहे हैं, ठीक है। जो भी हमारा उभयनिष्ठ गुणनखंड था हमने उसको कैंसिल कर दिया और कैंसिल करने के बाद हमारा क्या बचा, ए अपॉन बी। इसको आप लोग इस तरीके से लिख लीजिए, under root five is equal to A upon B, और इसमें क्या है, जो बी है वो इक्वल टू जीरो नहीं है, और यहाँ पे ए और बी जो है क्या है, यहाँ पे जो ए और बी है सह अभाज्य संख्याएं हैं, सह अभाज्य संख्याएं हैं। इसको सॉल्व कर लीजिए। चलिए इसको लिखिए, under root five is equal to A upon B है, बी को उधर भेज दीजिए, क्या हो जाएगा, B under root five is equal to A. तो दोनों तरफ स्क्वायर कर दीजिए, दोनों तरफ वर्ग करने पर, तो दोनों तरफ वर्ग करिए, क्या हो जाएगा, we under root five का square is equal to A का स्क्वायर, तो इसका स्क्वायर कर दीजिए बी स्क्वायर, और यहाँ पे क्या हो जाएगा अंडर रूट फाइव इंटू में under root five is equal to A square. तो देखिए क्या हो जाएगा, B square under root five into under root five क्या हो जाएगा, five is equal to A square. तो यहाँ से क्या हो जाएगा, B square is equal to हो जाएगा ए स्क्वायर अपॉन में five, B square upon B square is equal to A square upon five. तो देखिए इसमें क्या हो रहा कि ये जो यहाँ पर आप लोग ध्यान से देखिए, यहाँ पर देखिए ये जो फाइव है, ये जो फाइव है फाइव ए स्क्वायर को डिवाइड कर रहा है, तो लिख लीजिए तो यहाँ फाइव ए स्क्वायर को विभाजित कर रहा है, यहाँ पर फाइव ए स्क्वायर को विभाजित करता है, इसलिए इसलिए जो फाइव है ए, ए को भी विभाजित करेगा, ए को भी विभाजित करेगा। इसके कहने का मतलब क्या है, इसको आप लोग समझिए। समझिए जैसे कि हमारे पास कोई नंबर समझ लीजिए हमने सिक्स का स्क्वायर ले लिया और इसको हम थ्री से डिवाइड कर रहे हैं। ये जो ए स्क्वायर है इसको आप मान लीजिए क्या है, ये हमारा ए स्क्वायर है, तो कहा क्या जा रहा है इसको बी समझिए, ठीक है। यानी कि ये जो ए है, ए थ्री है, थ्री जब इसको यानी कि ए स्क्वायर को डिवाइड कर रहा है तो थ्री ए को भी डिवाइड करेगा, यानी कि समझिए सिक्स को डिवाइड करेगा, इसको हम लोग कुछ इस तरीके से लिख सकते हैं और ये हमारा इस तरीके से हो जाएगा। इसको लिख दिए छत्तीस, छह चौक छत्तीस बटे तीन। यहाँ पे देखिए जो ये तो तीन है, तीन ए स्क्वायर को डिवाइड कर रहा ना, सिक्स के स्क्वायर को डिवाइड कर रहा, देखिए इसको कैंसिल करिए तो क्या आ जाएगा, यहाँ पे ट्वेल्व आ जाएगा। अब ए ए है सिक्स, ए भी ए है, तो मल्टीप्लाई करिएगा तो ए स्क्वायर यानी कि छत्तीस। अब यहाँ से देखिए सिक्स को भी ये जो थ्री है सिक्स को भी डिवाइड करेगा, ये थ्री सिक्स को भी डिवाइड करेगा। तो यहाँ पर ये जो स्टेटमेंट कह रहा है कि यहाँ पर फाइव ए को विभाजित करता है, इसलिए जो फाइव है ए को भी विभाजित करेगा, ठीक है। यहाँ पे ए स्क्वायर को विभाजित करता है तो ए को भी विभाजित करेगा। चलिए अब हम लोग यहाँ पे देखिए, हम लोग मान लेते हैं, माना a is equal to five C, माना a is equal to five C. अब आप लोग सोच रहे होंगे हमने इसको क्यों माना, तो समझिए, जैसे यहाँ पे कह रहा ना कि ये जो फाइव है, ये फाइव ए को विभाजित कर रहा है, ए फाइव इस ए को विभाजित कर रहा है। और समझिए अगर कोई संख्या हमारे पास इस तरीके से है, हमने इसको ऐसे कैंसिल किया थ्री टू जा सिक्स, तो यहाँ पे हमारे पास कुछ तो बचेगा, यहाँ पे कुछ तो बचेगा। तो संख्या कैसी होगी हमारे पास, कुछ इस तरीके से मल्टीप्लिकेशन के साथ में होगी। और ये जो नंबर है जब हम डिवाइड करते हैं तो जो बचता है वो नंबर है। तो यहाँ पे इसलिए हमने a equal to five C ले लिया है। तो a equal to five C आप लोग इस क्वेश्चन में रख दीजिए, इसमें रखिए, इसमें रख दीजिए a equal to five C, इसको नाम दीजिए क्वेश्चन नंबर वन, ठीक है। तो समीकरण एक में, समीकरण एक में a is equal to five C रखने पर इसमें आप a is equal to five C रख दीजिए, क्या हो जाएगा हमारे पास b square is equal to, और a का वैल्यू में फाइव सी रखना है तो अपॉन में कर दीजिए फाइव। फिर हल करिए इसको, पाँच पचे पच्चीस सी स्क्वायर अपॉन में फाइव, तो पाँच एक के पाँच और पाँच पचे पच्चीस। तो यहाँ पे देखिए क्या हो रहा, हमारे पास क्या आ गया, b square is equal to five C square, और यहाँ से इसको हल करिए, हल करिए तो सी स्क्वायर क्या हो जाएगा, c square is equal to हो जाएगा बी स्क्वायर अपॉन में फाइव। ए आ गया हमारे पास, c square is equal to b square, ये फाइनल आंसर नहीं है, ठीक है। तो c square is equal to आ गया है बी स्क्वायर अपॉन फाइव।
क्या है, C square is equal to B square upon five. अब आप लोग इसमें ध्यान से देखिए, इसमें ध्यान से देखिए, ये जो फाइव है ये बी स्क्वायर को डिवाइड कर रहा है, लिख लीजिए यहाँ पर फाइव बी स्क्वायर को विभाजित करता है, बी स्क्वायर को विभाजित करता है, इसलिए ये जो फाइव है बी को भी विभाजित करेगा, फाइव बी को भी विभाजित करेगा, फाइव बी को भी विभाजित करेगा। अब देखिए ए वाला जो स्टेटमेंट है इसको हम लोग इक्वेशन नंबर वन मानते हैं, और टू मान लेते हैं, वन हमने मान लिया है। इस स्टेटमेंट को हम लोग टू नंबर लेते हैं और इसको हम थ्री लेते हैं। आप लोग इसमें से देखिए निष्कर्ष क्या निकल रहा है हमारा। यहाँ पे ये जो फाइव है ए को भी विभाजित कर रहा है और ये जो फाइव है ए बी को भी विभाजित कर रहा है, यानी कि पाँच। निष्कर्ष हम लोग क्या निकालते हैं, समीकरण एक तथा दो से हम लोग ये दो तथा तीन से निष्कर्ष निकाल लेते हैं। समीकरण दो तथा तीन से हम पाते हैं कि हम क्या पाते हैं, सबसे पहले आप लोग देख लीजिए कि यहाँ पर जो फाइव है ए को विभाजित कर रहा है, यानी कि एक ए का एक मल्टीपल है, और यहाँ पर ये जो फाइव है बी को भी विभाजित कर रहा है, देखिए तो बी का भी, भी एक मल्टीपल है। तो समीकरण दो तथा तीन से हम पाते हैं कि फाइव ए तथा बी, फाइव ए तथा बी दोनों को विभाजित करता है, दोनों को विभाजित करता है, जिसमें पांच क्या है, एक उभयनिष्ठ गुणनखंड। उभयनिष्ठ गुणनखंड यानी कि जो पांच है ए को भी विभाजित कर रहा है, बी को भी विभाजित कर रहा है, इसलिए उसमें पांच क्या है, एक उभयनिष्ठ गुणनखंड का है। तो जिसमें लिख लीजिए, जिसमें पांच क्या है, जिसमें पांच एक उभयनिष्ठ गुणनखंड है, उभयनिष्ठ गुणनखंड है। इससे क्या हुआ, हमारी जो कल्पना थी उससे में एक विरोधाभास प्राप्त होता है। लिख लीजिए, इससे हमारी इस तथ्य, हमारी इस तथ्य का विरोधाभास प्राप्त होता है, प्राप्त होता है कि ए तथा बी में एक के अतिरिक्त, एक के अतिरिक्त कोई उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं है, कोई उभयनिष्ठ गुणनखंड, गुणनखंड नहीं है। अब आप लोग समझिए, हमने यहाँ पे स्टार्टिंग में क्या मान के रखा था, हमने कहा था कि जो हमारे पास ए और बी है एक ऐसी नंबर है, सहभाज्य संख्याएँ हैं और इनका जो उभयनिष्ठ गुणनखंड है एक के अलावा और कुछ भी नहीं है। यहाँ पे देखिए, हमने माना जो ए और बी है कैसी संख्याएँ हैं, सहअभाज्य संख्याएँ हैं। सहअभाज्य संख्याएँ, इसके कहने का मतलब है ये जो ए और बी है, ए और बी में एक के अतिरिक्त, एक के अतिरिक्त कोई भी उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं है, ऐसा हमने प्राप्त किया, ऐसा हमने कहा, स्टेट माना था। लेकिन हमें क्या प्राप्त हो रहा है, देखिए हमें वन के अतिरिक्त एक गुणनखंड दूसरा उभयनिष्ठ गुणनखंड मिल रहा है जो कि फाइव है। तो इससे क्या हुआ है कि एक विरोधाभास उत्पन्न हो रहा है, इससे एक हमें विरोधाभास प्राप्त होता है कि एक के अतिरिक्त इसमें एक गुणनखंड और है, वो क्या है, फाइव है। तो हम लोग निष्कर्ष क्या निकालेंगे, ये जो विरोधाभास हमें क्यों मिल रहा है, यह विरोधाभास राइट कर लीजिए, यह विरोधाभास हमारी गलत कल्पना से प्राप्त हुआ है, हमारी गलत कल्पना से प्राप्त हुआ है, गलत कल्पना से प्राप्त हुआ है।
अतः जो अंडर रूट फाइव, हमने गलत कल्पना क्या करी थी कि जो अंडर रूट फाइव है वो परिमेय संख्या है, लेकिन अब निष्कर्ष क्या निकल रहा है, अंडर रूट फाइव क्या है, एक अपरिमेय संख्या है। अतः अंडर रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या है। तो स्टूडेंट्स, हमने इस तरीके से क्वेश्चन नंबर वन को सॉल्व किया। आप लोग इसको अच्छे से समझ लीजिए। अगर आप लोगों को कोई भी डाउट हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। Thank you students.